असलाम अलेकूम डियर स्टुडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है लोंग क्वेस्टन बहुत इंपॉर्टन डॉंग क्वेस्टन है और एक्जैम्स के लिहाज से भी इंतिहाई इंपॉर्टन है वो कहता है हाओ डू साइंटेस्ट इंसर्ट जीन इंटू इन अ बैक्टेरियम के अंदर तो इसको डिसकस करने से पहले मैं आपको डियाग्राम पर ले जाता हूं और डियाग्राम के जरी से आपको यह जब कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे तो फिर हम फर्दर थियूरी की तर लिया हमारे पास एक होता है डोनर सेल ठीक है और उस डोनर सेल के अंदर एक होता है यूक्लियस और उस न्यूक्लियस में क्रोमोसॉम्स और डियने होते हैं और सैक्र लास्ट हमारे पास होता है यह बैक्टेरियम सेल होते है अब डोनर से हम क्या करते हैं जीन कट करते हैं फ को मिला देंगे किस के साथ प्लाजमेट के साथ मिलाने के बाद दुबारा वही उठा के उसी सेल के अंदर दुबारा अगेन डाल देंगे फिर क्या होगा इसे कहते हैं जैनेटिक जैनेटिक मोडिफाइड वैक्टिरियम जो आपको इसकी डेफिनेशन बताएगा तो कि इसके अंदर एक फॉरन जीन आ गया है देखे पहले यह प्यूर था विल्कुल प्यूर था हमने इसके अंदर एक डोनर से एक फर्दर हमने एक जीन लिया और उसको प्लाजमेट के साथ मिलाने के बाद दुबारा उसमें इंसर्ड करवा तो जाता है तो इसी नियुकली विल्कुछ ऑग्व से फिर protein produce होना start हो जाती है, so that is called the grammatical production of the protein by inserting the genes into bacterium, अब हम चलते हैं इसकी theory की तरह से, वो क्या कहते है, वो कहते है the first step, ठीक है, the first step for inserting a gene into a bacterial cell is the identification and isolation of the gene of desired protein from the donor organism, जो पहला step होता है वो यह होता है कि आपको जो desire protein चाहिए donor organism से ठीक है, उसको सबसे identify करें, पर उसकी शिनाख करें, फिर उसको isolate, अलाइदा, अलाइदा कर दें, then क्या भी आता है an enzyme, ठीक है, an enzyme is used to cut the gene from the donor organism, और एक enzyme इस्तमाल करके, यार दिखेगा हम जब gene को cut करते हैं, ऐसे नहीं का मैं FF जो है ना वो छुरी उठा के knife उड़ा कट, नहीं, बिल्कुल नहीं, enzyme का use होता है, enzyme is used to cut the gene from the donor organism, हम enzyme का इस्तमाल करते हैं, और a donor organism से हम genes को cut off कर देते हैं, then हमारे पास है, the isolated gene is then attached with plasmid DNA, जो isolated gene होता है, वो plasmid DNA के साथ attached होता है, taken from a bacterium, जो के हम कहां से लेते हैं, bacterium से लेते हैं, मैंने अभी आपको बताया था, यह देखें, यह हमने जहां से gene को cut off कर दिया, फिर क्या कहते हैं, फिर वो कहते हैं, the same enzyme, यह फिर इसी तरह का enzyme, यह used for cutting the donor or gene, जो donor के अंदर gene होता है, उसको भी हम cut करने के लिए enzyme का इस्तेमाल करते हैं, is used to cut the plasmid DNA at a specific site, so that a gene can be attached at the cut end of the plasmid, तो फिर हम दोलों को क्या करते हैं, अब attached gene of desire protein and the plasmid DNA are collectively cut, recombinant DNA, बहुत important है, जो आपने desire protein की थी, एक cell से, और उसके साद आपने जो plasmid DNA, जो है पिक अप किया था, और दोनों वो जब combine होते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, recombinant DNA कहलाते हैं, the recombinant DNA is inserted back into the same type of bacteria, जो recombinant DNA तो आप उसे दोबारा insert करते हो, same type of bacterium के, from which, जहां से plasmid दोबार isolated, जहां से आप plasmid को alider करते हो, then वो क्या कहता है, then वो यह कहता है, the bacterium which takes the recombinant DNA, अब यह देखो, यह बैक्टेरियम है, और इसके अंदर क्या है, यह recombinant, क्योंकि यह combine, जहांना वो, हमारे पास basically, जिस आप कहते हो, additional circular pieces of plasmid है, तो जो बैक्टेरियम जो टेक करते है, recombinant DNA is genetically modified bacterium, तो वो क्या कहलाता है, genetically modified bacterium, और उसे कहते है, GM bacterium or transgenic bacterium, इसके दो ना में यार रिखेगा, GM bacterium भी कहा जाता है, और इसे transgenic bacterium भी कहा जाता है, उसके बाद वो कहते है, GM bacterium starts dividing, फिर GM bacterium divide होना start हो जाता है, and produces, और produce पैदा करते है, a bacterial colony, एक colony पैदा करते है, every bacterium of the colony contains a copy of the gene of desired protein, हर colony अपनी एक desired protein produce करती है, when bacterial colony grows, जब बैक्टेरियल कोली मतलब यह colony है, वो ग्रोज करती है, it starts making protein, तो वो protein बना start करती है, under the instruction of inserted gene, जो उन्हें insert किया जाता है, in generating and generating genes are various useful products, insulin, enzyme for the synthesis of various medicine, vaccine are inserted in bacteria and desired protein are obtained, various medicine और vaccine जो हम insert करते हैं, bacteria के अंदर और desired protein क्या होती है, produce होती है, तो यह था आपका long question, how do scientists insert gene into bacterium, I hope आपको यह lecture clearly समझा आ गया होगा, कोई question या कोई बात मुछें तो आप मुझसे WhatsApp पे contact कर सरते हैं, thank you बेटा, लाफेश,